प्रेम की बात मैं श्वेता जी को ही समर्पित करता हूं। नहीं, इन्होंने बात की ना दाढ़ी वाली, तुम
दाढ़ी मेरे मुझको समर्पित करो।
हाँ चल तेरे को
हाँ हाँ हाँ।
आप लोग आनंद लेना मित्रों। ये जो प्रयोग है काका जी का, उन्होंने दाढ़ी को लेकर क्या प्रयोग मैंने किया है, आपका विशेष ध्यान चाहूंगा इस पंक्ति पर। तेरे गोरे गाल देखकर हम तो हो गए मस्त, तेरे गोरे गाल हैं गोरी फिर क्यों होती त्रस्त, और फिर क्यों होती त्रस्त, एक दिन घर पर आओ, मेरे लायक कोई सेवा हो तो मुझे बताओ, मेरे लायक कोई सेवा हो तो मुझे बताओ। कह काका कविराय, और अब पंक्तियों को संभालना, कह काका कविराय दाढ़ी की कलम बनाकर इन कोरे कागज से गालों पर कर देंगे हस्ताक्षर, इन कोरे का। और अंतिम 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 कवि प्रदीप, जो भक्ति रस के कवि थे, जिनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला, वो भक्ति रस में इस समस्या का समाधान किस प्रकार से करते, अंतिम कवि प्रदीप, आप लोग आनंद लेंगे कि कर दे तू इन गोरे गालों का दान। अरुण जैमिनी भी यही चाहते हैं कि कर दे तू इन गोरे गालों का दान, हो जाएगा भक्तों का। आपको कैसे पता कि किए जा तू जग में भलाई का काम, लगे नहीं तेरा एक छदाम। और पंक्तियां संभालना कि गाली ही है, ये गाली ही है क्या कुछ और भी बता, तेरी सब पीर हरेंगे राम। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
वाह। और अब जो गाल का खाल निकाल लिया, देखिए सब कवि हो रहे हैं इन। अब जो कहते हैं ना, कवियों के बीच कॉर्पोरेट दिख रहे हैं, लेकिन हंसी ठहाकों के सी ई ओ Deepak Gupta जी।
आपने जो मुझे सम्मान बख्शा है, यकीन मानिए मैं अपनी पर्सनल सेक्रेटरी के लिए आपको ऑफर करूंगा।
हो सकता है आपके बहाने मेरा कद और बढ़ जाए। देखो, भंवरे ने तितली से कहा स्वीटू, भंवरे ने तितली से कहा स्वीटू, तितली ने कहा मीटू। भंवरे ने तितली से कहा स्वीटू, तितली ने कहा मीटू, मेरी जरूरतें पूरी करेगा या किसी केस में घसीटूं। भंवरे ने तितली से कहा स्वीटू, तितली ने कहा मीटू, मेरी जरूरतें पूरी करेगा या किसी केस में घसीटूं या लोगों के आगे पीटूं। भंवरा उसी दिन से भर्रा रहा है, भंवरा उसी दिन से भर्रा रहा है, उदास नजर आ रहा है। तितली उसी दिन से मुस्कुरा रही है, कई और भंवरों से मेलजोल बढ़ा रही है। तितली उसी दिन से मुस्कुरा रही है, कई और भंवरों से मेलजोल बढ़ा रही है। तितली के रूप में निखार आ रहा है, भंवरे को बुखार आ रहा है, वो खुद में ही बड़बड़ा रहा है, दूसरों को समझा रहा है कि किसी बीमार का उपचार मत करियो, किसी बीमार का उपचार मत करियो, किसी का उद्धार मत करियो, वरना खुद बीमार हो जाएगा, मीटू का शिकार हो जाएगा। हंस मत पगले।